नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल D Garden में। दोस्तों, आज 6 सितंबर हो चुके हैं। इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं आने वाले चार पाँच दिनों के मौसम पूर्वानुमान की, क्योंकि आने वाले चार पाँच दिनों के दौरान जहां देश के कई राज्यों में तेज भारी बारिश होने की संभावनाएं बन रही है, वहीं देश के कई राज्यों में मानसूनी बारिश में कमी आने के साथ साथ शायद मानसून की भी वापसी शुरू हो जाएगी, ऐसी संभावनाएं दिखाई दे रही है। तो इसे जानने से पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं देश में बने वेदर सिस्टमों के बारे में। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इस समय देश में दो वेदर सिस्टम एक साथ बने हुए हैं। पहला बंगाल की खाड़ी में एक लो प्रेशर सिस्टम बना हुआ है जो कि उड़ीसा के दक्षिणी भागों पर दिखाई दे रहा है। और दोस्तों, इसी लो प्रेशर सिस्टम की वजह से आने वाले दिनों में या कह सकते हैं कि लगभग 15-16 सितंबर तक देश के मध्य पूर्वी राज्यों में अच्छी तेज भारी बारिश होने की संभावना बनेगी। इसमें पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश के काफी भागों में यह लो प्रेशर सिस्टम आने वाले दिनों में तेज हवाओं के साथ में तेज भारी बारिश देने वाला है, क्योंकि इस समय तो उड़ीसा के दक्षिणी पश्चिमी भागों पर बना हुआ है, लेकिन लगातार यह लो प्रेशर सिस्टम उत्तरी पूर्वी भागों की ओर बढ़वार कर रहा है। और दोस्तों, जैसे जैसे लो प्रेशर सिस्टम उत्तरी पूर्वी भागों की ओर बढ़वार करेगा तो इस समय बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल के ज़्यादातर भागों में जो बारिश में कमी देखने को मिल रही है, तो लगभग 9-10 सितंबर से बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल के ज़्यादातर भागों में मानसूनी बारिश की गतिविधियां बढ़नी शुरू हो जाएंगी और लगभग 11 सितंबर से और 13-14 सितंबर के बीच में बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल के ज़्यादातर भागों में तेज भारी बारिश होने की संभावना बनेगी, क्योंकि दोस्तों यह लो प्रेशर सिस्टम पश्चिम बंगाल के पूर्वी भागों पर पहुंचने के बाद में देखिए कुछ इस तरीके से यू टर्न लेने वाला है, यानी कि झारखंड के ऊपर से होकर के छत्तीसगढ़ की ओर बढ़ेगा और फिर लगभग 14-15 सितंबर तक पूर्वी मध्य प्रदेश के करीब पहुंच जाएगा, जिससे 14-15 सितंबर में पूर्वी मध्य प्रदेश, पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़ के ज़्यादातर भागों में तेज हवाओं के साथ में तेज भारी बारिश होने की संभावनाएं बन रहेंगी। लेकिन यह लो प्रेशर सिस्टम पूर्वी मध्य प्रदेश से आगे नहीं बढ़ पाएगा, यानी कि आगे की ओर नहीं जा पाएगा, क्योंकि उस समय तक यानी कि 14-15 सितंबर तक देश के पहाड़ी, मैदानी और मध्य पश्चिमी राज्यों से मानसून की वापसी शुरू हो चुकी होगी, यानी कि पंजाब, हरियाणा, एनसीआर, दिल्ली, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात और पश्चिमी मध्य प्रदेश के ज़्यादातर भागों में 14-15 सितंबर तक उत्तर पश्चिमी हवाएं तेजी के साथ में चल रही होंगी, जो कि इस लो प्रेशर सिस्टम को पीछे की ओर धकेलना शुरू कर देंगे। अब देखना होगा कि यह लो प्रेशर सिस्टम पूर्वी मध्य प्रदेश से आगे बढ़ पाता है या उत्तर पश्चिमी हवाएं से पीछे की ओर धकेल करके यहीं पर कमजोर बना देंगे या वापस से रिकवर कर जाएगा। तो ये तो आने वाले 2-3 दिनों बाद ही सही से पता चल पाएगा। खैर, इसके अलावा बात करते हैं दूसरे वेदर सिस्टम की, जो कि एक सर्कुलेशन के तौर पर राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी भागों पर कई दिनों से बना हुआ है, जिसकी वजह से देश के पहाड़ी और मैदानी राज्यों के कुछ भागों में पिछले कई दिनों से बादलों की आवाजाही के साथ में हल्की मध्यम में कुछ भागों में तेज बारिश की गतिविधियां देखी जा रही है। और आज भी मैदानी राज्यों के काफी भागों में हल्की बारिश होने के साथ साथ कुछ भागों में हल्की से मध्यम बारिश की गतिविधियां देखी जा रही है। और दोस्तों, अगले 24 घंटों की बात करें यानी कि 7 सितंबर की बात करें तो देखिए, इस समय सर्कुलेशन राजस्थान के दक्षिणी पूर्वी भागों पर बना हुआ है, इसलिए आज रात में अगले 24 घंटों के दौरान तो राजस्थान के जो दक्षिणी पूर्वी भाग है या मध्य पूर्वी भाग है, जालोर, सिरोही, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, पाली, अजमेर, भीलवाड़ा, बूंदी, कोटा, बारन, झालावाड़, टोंक, इन जिलों के ज़्यादातर भागों में हल्की मध्यम कुछ भागों में अच्छी तेज भारी बारिश होने की संभावना बनी रहेंगी। और दोस्तों इसी के साथ में गुजरात के भी जो उत्तरी पूर्वी भाग है, साबरकंठा, अरवली, महिसागर, दाहोद, पंचमहल, खेड़ा, गांधीनगर, मेहसाणा, इन जिलों के भी काफ़ी भागों में आज रात के समय अगले 24 घंटों के दौरान मध्यम तेज भारी बारिश होने की संभावना बन रही है। हालाँकि राजस्थान के उत्तरी भागों की बात करें तो दोस्तों राजस्थान के जो उत्तरी भाग है, जयपुर, अलवर, भरतपुर, दौसा, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, इन जिलों के ज़्यादातर भागों में आज रात के समय या फिर अगले 24 घंटों के दौरान हल्की बारिश होने के साथ साथ इक्का दुक्का स्थान पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना बनेगी। हालाँकि पश्चिमी राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश के ज़्यादातर भागों में अगले 24 घंटों के दौरान तो मौसम साफ ही बना रहेगा। किसी इक्का दुक्का भागों में हल्की छुटपुट बौछार या बूंदाबांदी हो सकती है। हालाँकि दोस्तों हरियाणा की बात करें तो हरियाणा के काफ़ी भागों में अगले 24 घंटों के दौरान भी बादलों की आवाजाही के साथ में कुछ भागों में हल्की बौछार या इक्का दुक्का स्थान पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना बनेगी। हालाँकि एनसीआर, दिल्ली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के ज़्यादातर भागों में तो अगले 24 घंटों के दौरान से मौसम साफ ही बना रहेगा। किसी इक्का दुक्का भागों में हल्की छुटपुट बौछारें, हल्की बारिश हो सकती है। लेकिन दोस्तों उत्तराखंड के कुछ भागों में अगले 24 घंटों के दौरान भी हल्की मध्यम बारिश होने की संभावना बनेगी। लेकिन 8 सितंबर आते आते जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, एनसीआर, दिल्ली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के साथ साथ पश्चिमी राजस्थान के भी ज़्यादातर भागों में मौसम साफ या शुष्क हो जाएगा। लेकिन पूर्वी उत्तर प्रदेश में अभी बारिश होने की संभावना बनेगी, जैसा कि मैंने वीडियो में पहले बताया है। अगले 24 घंटों के दौरान तो पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ भागों में हल्की या हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना बनेगी। गोरखपुर, गोंडा, बस्ती, अयोध्या, अंबेडकर नगर, गोरखपुर, देवरिया, बलिया, आजमगढ़ और इसके अलावा बांदा, चित्रकूट, फतेहपुर, कौशाम्बी, प्रतापगढ़, प्रयागराज, कानपुर, कानपुर देहात, लखनऊ, इन जिलों के कुछ भागों में हल्की बारिश हो सकती है। इक्का दुक्का स्थान पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना बनेगी। लेकिन पूर्वी उत्तर प्रदेश के ज़्यादातर भागों में आने वाले दिनों में अच्छी तेज भारी बारिश होने की संभावना बन रहेगी, क्योंकि बंगाल की खाड़ी में जो लो प्रेशर सिस्टम है, जिसके बारे में मैंने आपके वीडियो में पहले बताया है, उसी लो प्रेशर सिस्टम की वजह से पूर्वी उत्तर प्रदेश के ज़्यादातर भागों में आने वाले दिनों में अच्छी तेज भारी बारिश होने की संभावना बनेगी। इसके अलावा बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल की बात करें तो इन राज्यों के ज़्यादातर भागों में अगले 24 घंटों के दौरान तो बारिश होने की संभावनाएं बहुत ही कम रहेंगी। इक्का दुक्का भागों में हल्की छुट छुट बौछारें गिर सकते हैं। लेकिन 9-10 सितंबर से बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल के ज़्यादातर भागों में बारिश की गतिविधियां बढ़नी शुरू हो जाएंगी और 14-15 सितंबर तक बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल के ज़्यादातर भागों में अच्छी तेज भारी बारिश होने की संभावना बनी रहेंगी। इसके अलावा उड़ीसा और छत्तीसगढ़ की बात करें तो उड़ीसा के भी काफी भागों में अगले चौबीस घंटों के दौरान मध्यम तेज बारिश होने की संभावना है। छत्तीसगढ़ की बात करें, वैसे तो छत्तीसगढ़ के ज़्यादातर भागों में अगले 24 घंटों के दौरान भी बारिश होने की संभावना बन रहेंगी। जैसे छत्तीसगढ़ के उत्तरी भाग है या दक्षिणी भाग है, कोरिया, सूरजपुर, बलरामपुर, सरगुजा, जशपुर, कोरबा, बिलासपुर, रायगढ़ और छत्तीसगढ़ के जो दक्षिणी भाग है कांकेर, कोंडागांव, नारायणपुर, बस्तर, दंतेवाड़ा, सुकमा, बीजापुर, गरियाबंद, धमतरी, बालोद इन जिलों के काफ़ी भागों में हल्की मध्यम व इक्का दुक्का स्थानों पर तेज बारिश होने की संभावना बनेगी। हालांकि मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश के ज़्यादातर भागों में बादल छाए रहेंगे और बारिश होने की संभावना बनेगी। पूर्वी मध्य प्रदेश के जो दक्षिणी भाग हैं, होशंगाबाद, बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, नरसिंहपुर, जबलपुर, मंडला, बालाघाट, डिंडोरी, अनूपपुर, जबलपुर इन जिलों के ज़्यादातर भागों में मध्यम तेज बारिश होने की संभावना बनी रहेगी। लेकिन पूर्वी मध्य प्रदेश की जो उत्तरी भाग है, टीकमगढ़, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली, दमोह, सागर इन जिलों के ज़्यादातर भागों में हल्की बारिश होने के साथ साथ इक्का दुक्का स्थान पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। हालांकि पश्चिमी मध्य प्रदेश की बात करें तो पश्चिमी मध्य प्रदेश के भी ज़्यादातर भागों में हल्की बारिश होने की संभावना बन रहेगी। लेकिन पश्चिमी मध्य प्रदेश के जो उत्तरी पश्चिमी भाग है, नीमच, मंदसौर, रतलाम, उज्जैन, मालवा, राजगढ़, शाजापुर, इंदौर, धार, अलीराजपुर इन जिलों के ज़्यादातर भागों में मध्यम तेज बारिश होने की संभावना बनेगी। तो दोस्तों ये थी आज की मौसम जानकारी। एक नई जानकारी के साथ फिर मिलता है, तब तक के लिए सभी दोस्तों को नमस्कार।